हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। साल 2009 में iran और पाकिस्तान दोनों मिलके एक एनर्जी डील के ऊपर साइन करते हैं, जिसके तहत iran से लेके पाकिस्तान एक गैस पाइपलाइन बिछाया जाता, जिसके मदद से iran पाकिस्तान को नेचुरल गैस सप्लाई करता। लेकिन आज के डेट में हम ये कह सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट 90 से लेके 95% एक Failed प्रोजेक्ट हो गया है। वैसे तो इसके पीछे बहुत सारे वजह हैं, लेकिन अगर हम कुछ वजह के ऊपर ध्यान दें तो एक तो है कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा iran के ऊपर सैंक्शंस लगाना, और दूसरा वजह हम कह सकते हैं बहुत हद तक कि पाकिस्तान के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो लगभग 700 से लेकर 800 किलोमीटर लंबा गैस पाइपलाइन वो बिछाए। और उसके बाद भी अगर हम इस रिपोर्ट को पढ़ेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि अगर आप यूएसए और कुछ वेस्टर्न कंट्रीज के साथ में हैं या करीब में हैं तो आप सही हैं, और अगर आप किसी भी कारण से यूएसए या कुछ वेस्टर्न कंट्रीज के साथ नहीं हैं तो आप गलत। इस वीडियो में हम Iran Pakistan एनर्जी डील के बारे में हम कुछ बातें जानेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये है iran और ये है पाकिस्तान, दोनों एक पड़ोसी मुल्क है। और जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि एक बलूचिस्तान iran में भी है और दूसरा पाकिस्तान में भी है, और दोनों एरिया काफी डिस्टर्ब्ड एरिया है। वो बलूचिस्तान जो iran में आता है वहां के लोग भी अपने आप को iran के साथ कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, और वो बलूचिस्तान जो पाकिस्तान में आता है ये लोग तो खैर ओपनली अपने सरकार को रेजिस्ट करते ही हैं। और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में जितने भी जो प्रोजेक्ट्स थे जो बलूचिस्तान में होते हैं उन सभी को टेम्पररली रोक दिया गया है। तो जब 2009 में ये फैसला किया जाता है कि iran से लेकर पाकिस्तान तक लगभग 1700 किलोमीटर का गैस पाइपलाइन को बिछाया जाएगा, तो इसके बारे में ये था कि ये iran के बलूचिस्तान और पाकिस्तान के बलूचिस्तान होते हुए आएगा। लेकिन जो करंट सिचुएशन है उसको देखते हुए हम कह सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट एक Failed प्रोजेक्ट है और शायद ये प्रोजेक्ट कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की इकॉनमी एक बैंकरप्ट इकॉनमी है और इनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि ये लीगल तरीके से ऑयल खरीद सके या नेचुरल गैस खरीद सके। तो जहां पे लीगल तरीका नहीं होता वहां पे कोई ना कोई दूसरा रास्ता निकल के आ ही जाता है। पाकिस्तान और iran दोनों पड़ोसी मुल्क हैं, तो इसीलिए iran से इलीगल तरीके से तेल पाकिस्तान पहुंचता है और पाकिस्तान की जो सरकार है वो भी इसको परमिट करते हैं। एक तो iran क्योंकि सैंक्शन देश है, इसलिए iran के पास ये ऑप्शन नहीं रहता है कि वो लीगल तरीके से अपने तेल को बेच सके। वहीं दूसरी तरफ अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो ऑलमोस्ट एनर्जी का रिक्वायरमेंट तो सभी को है, चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे कोई और देश हो। तो अगर सरकार किसी भी तरीके से iran का तेल को अगर वो पाकिस्तान आने से रोकेंगे तो पाकिस्तान में हाहाकार सा मच जाएगा और जो लोग अभी सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं ये प्रोटेस्ट काफी बढ़ जाएगा। और उसके बाद बलूचिस्तान प्रोविंस जो iran में पड़ता है और बलूचिस्तान प्रोविंस जो पाकिस्तान में पड़ता है, दोनों एरियाज के जो लोग हैं वो बढ़ चढ़कर इस ब्लैक मार्केटिंग में उनका पार्टिसिपेशन है। तो एज अ रिजल्ट जो उनका रोजगार है वो इसी ब्लैक मार्केटिंग से आता है। तो इसीलिए भी चाहे वो ईरान है चाहे वो पाकिस्तान है, उनके लिए ये इलीगल तेल का जो बिजनेस है वो सही है। अब जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि ईरान के पास दुनिया का second largest proven natural gas reserve है, इससे ऊपर सिर्फ रशिया ही रह जाता है। उसके बाद ईरान के पास दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व है। तो कहने का मतलब है कि ईरान के पास नेचुरल गैस भी काफ़ी है और इनके पास ऑयल भी काफ़ी है। लेकिन एक जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि ईरान के जो रिलेशन है वो यूएस, इसराइल और कुछ वेस्टर्न कंट्रीज के साथ इनके रिलेशन अच्छे नहीं है। As a result Iran oil legal तरीके से मार्केट में नहीं बेच सकता है। उसके बाद अगर किसी भी तरीके से ईरान के ऊपर सैंक्शंस अगर कम हो जाते हैं या खत्म हो जाते हैं तो जो ग्लोबल प्राइस है क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस का वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। इसका इंपैक्ट पड़ेगा सीधे सीधे सऊदी अरेबिया और यूएई के ऊपर, क्योंकि अगर मार्केट में जितना डिमांड है और उतना ही सप्लाई है या इनफैक्ट सप्लाई ज्यादा हो जाता है तो जो चीज का जो कीमत है वो फिर घट जाता है। और अगर ईरान का नेचुरल गैस या ऑयल मार्केट में लीगल तरीके से अगर आना शुरू हो जाएगा तो कहीं ना कहीं ईरान और इसराइल के बीच में रिलेशन बेहद खराब है। ईरान का इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा तो जैसे ही ईरान का इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा ये कहीं ना कहीं फिर अपने डिफेंस को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। तो एज अ रिजल्ट ये डायरेक्ट थ्रेट पहुंचाएगा आपके इसराइल को, यूएस को, सऊदी अरेबिया को और यूएई को। तो इन सब बातों को जानने के बाद हमें एक चीज तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाता है कि ये सब मुद्दे इतने आसान नहीं है जितने आसान हमें दूर से दिखते हैं। किसी एक देश का इंटरेस्ट किसी दूसरे देश के खिलाफ हो जाता है। जब साल 2009 में ईरान और पाकिस्तान ये फैसला करते हैं कि दोनों मिलके एक पाइपलाइन को बिछाएंगे और जिस पाइपलाइन का नाम दिया जाता है पीस पाइपलाइन। तो नॉर्मली कहीं पे भी होता है कि अगर हम कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं तो उसमें कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं जिसको कि हमें फॉलो करना होता है। क्योंकि ईरान अपने साइड पे लगभग हम कह सकते हैं कि 900 किलोमीटर का वो पाइपलाइन को बना दिया है, लेकिन वहीं पे पाकिस्तान अपने साइड पे इस प्रोजेक्ट को हम कह सकते हैं कि शुरू भी नहीं किया है। तो एज पर कॉन्ट्रैक्ट ईरान के पास यह हक है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ लीगल एक्शन ले सकता है। ईरान ने एग्जैक्टली कहा भी है कि इसी साल के सितंबर के महीने तक अगर पाकिस्तान अपने प्रॉमिस को फुलफिल नहीं करेगा तो ईरान इंटरनेशनल कोर्ट में जाएगा और पाकिस्तान के खिलाफ केस करेगा, और जिसके हिसाब से पाकिस्तान को कुछ 18 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का उनको कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। हालांकि ये अमाउंट पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है और अगर किसी भी तरीके से ईरान अगर इंटरनेशनल कोर्ट्स में जाता है तो वहां पे भी उनको कुछ ज्यादा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं नहीं। ऐसा क्यों है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। क्योंकि यूएस ग्लोबल सुपर पावर है और पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो बैंकरप्ट है, इनका फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट नहीं है, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को यूएस से परमिशन लेना ही पड़ेगा अगर वो ये सोचते हैं कि उनको ईरान से नेचुरल गैस या ऑयल परचेस करना है तो। और डेफिनेटली अगर जहां बात ईरान की हो जाती है वहां पे यूएस और भी साथ में अलग अलग वेस्टर्न कंट्रीज ये कभी नहीं चाहेंगे कि ईरान मजबूत हो।
मिडिल ईस्ट में टोटल 18 कंट्रीज हैं और इन सभी देशों के पास ऑयल और नेचुरल गैस कम और बेसी अवेलेबल है। तो जिस देश के पास जो चीज़ होता है वो देश उसी चीज़ को एक्सपोर्ट करता है। तो ईरान बहुत सालों से ये इंटरेस्टेड है कि वो गैस पाइपलाइन के थ्रू ऑयल और नेचुरल गैस को वो अलग अलग देशों में वो सप्लाई करें। किसी टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी काफ़ी इंटरेस्टेड थे कि वो ईरान से नेचुरल गैस और ऑयल परचेस करे। इनफैक्ट भारत ईरान से ऑयल भी परचेस करता था लगभग 2018-19 तक, लेकिन क्योंकि ईरान के ऊपर मल्टीपल सैंक्शंस लग गए और कहीं ना कहीं हमें ये डर है कि कहीं हमारे ऊपर भी सैंक्शंस ना लग जाए, तो इसलिए हम लोगों ने ये फैसला किया कि हम ईरान से ऑयल परचेस नहीं करेंगे। और ईरान बहुत सालों से ये इंटरेस्टेड है कि वो न्यूक्लियर वेपन को बनाए, तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों अगर ईरान किसी भी तरीके से न्यूक्लियर वेपन को बना पाता है तो वो डायरेक्टली थ्रेट पहुंच जाएगा यूएस को, इसराइल को, सऊदी अरेबिया को और भी अलग अलग कुछ वेस्टर्न कंट्रीज को। तो अगर किसी भी तरीके से किसी भी देश का अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को आप रोक देते हैं तो ऑलमोस्ट आप उस देश को पूरी तरीके से बर्बाद कर देते हैं। यहाँ पे जो ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम है इसको कॉन्टेशियस बताया जा रहा है। तो ये सब कुछ शब्दों पे अगर आप ध्यान देंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अगर यही काम कोई वेस्टर्न कंट्रीज करेगा तो उसको बोल दिया जाएगा कि वो देश अपने सेल्फ डिफेंस में कर रहा है, लेकिन अगर वही काम कोई नॉन वेस्टर्न कंट्रीज करे और खास करके वैसे देश जिनका यूएस के साथ रिलेशन नहीं है, तो सेम एक्शन खराब हो जाता है। 2009 में जब पाकिस्तान और ईरान ये फैसला करते हैं कि दोनों देशों के बीच में गैस पाइपलाइन डाली जाएगी, तो वो एक लगभग कुछ हम कह सकते हैं 25 साल का वो कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया गया था। उसके बाद जैसे ही ईरान ये कहता है कि वो इंटरनेशनल कोर्ट्स में जाएगा और पाकिस्तान के ऊपर जो कॉन्ट्रैक्ट का वायलेशन है उसके संबंधित वहां पे वो केस करेगा, तो पाकिस्तान को कुछ दिखाना है कि वो इस प्रोजेक्ट को काफी सीरियसली ले रहा है, तो इसीलिए पाकिस्तान ने ये फैसला किया कि वो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रोविंस है, यानी कि खास करके जो ईरान का बॉर्डर लगता है, वहां से वो कुछ लगभग 80 किलोमीटर का गैस पाइपलाइन को वो कंस्ट्रक्ट करेंगे। लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि पाकिस्तान के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो लगभग 700-800 किलोमीटर का गैस पाइपलाइन को बिछा सके, और खास करके पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रोविंस में जहां पे सरकार का कोई खास पकड़ भी नहीं है। और जैसे ही यूएस को ये मालूम पड़ता है कि पाकिस्तान ईरान के साथ इस गैस पाइपलाइन को आगे बढ़ाना चाहता है, तो वैसे ही यूएस का भी स्टेटमेंट आ जाता है जहां पे वो साफ और स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि वो ईरान और पाकिस्तान का जो गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट है उसको किसी भी तरीके से सपोर्ट नहीं करता है, और अगर कोई भी देश ईरान के साथ बिजनेस करना चाहता है तो वो कहीं ना कहीं सैंक्शंस को अट्रैक्ट करता है। अब क्योंकि पाकिस्तान में कोई इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है नहीं, पाकिस्तान में लीडरशिप क्राइसिस है, तो इसलिए भी पाकिस्तान बढ़ चढ़कर ईरान के साथ ऑयल या नेचुरल गैस का डील में आगे नहीं बढ़ सकता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम ये भी देख सकते हैं कि चाइना बढ़ चढ़कर ईरान से ऑयल परचेस करता है और जिसके बारे में ऑलमोस्ट सभी को पता है। उसके बाद जो एनालिस्ट है उनका ये मानना है कि ईरान के पास गैस रिजर्व तो है, लेकिन कहीं से भी अगर आप कुछ भी अगर आप एक्सप्लोर करते हैं तो उस एक्सप्लोरेशन में कुछ कॉस्ट लगता है, कुछ मशीनरी लगता है। तो क्योंकि ईरान एक सैंक्शन देश है इसलिए इनके पास वो पर्याप्त मशीनरी नहीं है जिसके मदद से ये नेचुरल गैस को एक्सप्लोर कर पाए। हालांकि बहुत हद तक रशियन कंपनीज ईरान को सपोर्ट करते हैं इनके प्रोजेक्ट में, लेकिन सिर्फ रशिया के द्वारा ही सपोर्ट करने से ईरान का जो डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाएगा। उसके बाद ऐसा भी देखा गया है क्योंकि Iran fourth largest oil reserve देश है, सेकेंड लार्जेस्ट गैस रिजर्व देश है, तो इनके पास ऑयल और नेचुरल गैस भर भर के है। तो इसीलिए भी क्या होता है कि जो कंजम्पशन है ईरान में ऑयल और नेचुरल गैस का वो काफी इनएफिशिएंट तरीके से, यानी कि हम कह सकते हैं कि बर्बादी काफी ज्यादा है एनर्जी का। तो अगर इन अ वे हम ये समझना चाहें कि ईरान भी उस पोजीशन में नहीं है जिस पोजीशन में आके वो पाकिस्तान को उसके हिसाब से नेचुरल गैस का सप्लाई कर सके, लेकिन फिर भी ईरान पाकिस्तान को पुश कर रहा है क्योंकि पाकिस्तान के साइड में जो प्रोजेक्ट है वो अब तक हम कह सकते हैं कि शुरू ही नहीं हुआ है। तो जब प्रोजेक्ट शुरू ही नहीं हुआ है, जब पाइपलाइन वहां पे डाला ही नहीं गया है पाकिस्तान के द्वारा, तो अगर वो नेचुरल गैस को लेगा भी तो वो किस तरीके से लेगा? तो ये भी एक अपने आप में सवाल कह ले या चैलेंज है पाकिस्तान के लिए। वहीं अगर हम एज पर एक्सपर्ट्स की माने तो अगर किसी भी तरीके से ईरान अगर इंटरनेशनल कोर्ट में जाता है और अपने इस मुद्दे को रखता है तो इंटरनेशनल कोर्ट्स हो गया, चाहे यूनाइटेड नेशंस हो गया, ये सारे के सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस है वो डोमिनेटेड बाय यूएस और उसके अलाइज हैं। तो अगर तेहरान या ईरान वहां पे जाता है तो उनको वहां से कोई बेनिफिट मिलेगा, इसके भी जो चांसेस है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। और उसके बाद जब से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुआ है तब से ईरान और रशिया काफी क्लोज आए हैं। उसके बाद हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक रशिया और नॉर्थ कोरिया भी काफी क्लोज आए हैं, चाइना भी काफी क्लोज गया है नॉर्थ कोरिया का, या कह ले एक दूसरे के काफी क्लोज आए हैं। तो इन अ वे हम देख सकते हैं कि किस तरीके से अपने इंटरेस्ट को साधने के लिए ग्रुपिज्म का क्रिएशन हो रहा है और बढ़ चढ़कर हो रहा है। एज ए रिजल्ट जो ग्लोबल एग्रेशन है, टेंशन है, वो बढ़ता हुआ जा रहा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.